बाली ने कहा, श्री राम जी सुनिए, आप स्वामी हैं, आपसे मेरी चतुराई नहीं चल सकती। हे प्रभु, अंत काल में आपकी गति शरण पाकर मैं अब भी पापी ही रहा। बाली की अत्यंत कोमल वाणी सुनकर श्री राम जी ने उसके सिर को अपने हाथ से स्पर्श किया और कहा, मैं तुम्हारे शरीर को अचल कर दूं, तुम प्राणों को संभाल कर रखो। बाली ने कहा, हे कृपा निधान सुनिए, मुनिगण जन्म जन्म साधन करते हैं, फिर भी अंतकाल में उन्हें राम कहा नहीं आता, उनके मुख से राम नाम नहीं निकलता। जिनके नाम के बल से शंकर जी काशी में सबको समान रूप से अविनाशिनी गति मुक्ति देते हैं, वह राम जी स्वयं मेरे नेत्रों के सामने आ गए हैं। हे प्रभु, ऐसा संयोग क्या फिर कभी बन पड़ेगा? सुनहु राम स्वामी सन, चलन चातुरी मोरी, प्रभु अजहु मैं पापी, अंत काल गति तोरी। सुनत राम अति कोमल बानी, बाली सीस पर सेउ निज पानी। अचल करऊं तुम राखहु प्राणा, बाली कहा सुन कृपा निधाना। जन्म जन्म मुनि जतन कराही, अंत राम कही आवत नाही। जासु नाम बल शंकर काशी, देत सबहि सम गति अविनाशी। मम लोचन गोचर सोई आवा, बहुरी की प्रभु अस बनहि बनावा। श्री राम जी के चरणों में दृढ़ प्रीति करके बाली ने अपने शरीर को वैसे ही आसानी से त्याग दिया जैसे हाथी अपने गले से फूलों की माला का गिरना न जाने। राम चरण दृढ़ प्रीति करी, बाली कीन्ह तनु त्याग। सुमन माल जिमि कंठ ते, गिरत न जानई नाग।